और भगवान ने जो सोलह हजार एक सौ आठ विवाह किए, सबके कोई ना कोई कारण है। और जो सोलह हजार की katha भौमासुर की कैद में जो राजकुमारियां थीं, उनको भगवान कृष्ण ने उस भौमासुर की कैद से छुड़ाया। वो भौमासुर क्या करता था कि जब पूरी बीस हजार हो जाऊं हो जाएंगी तो मैं विवाह कर लूंगा, जो मेरे लायक हैं उनसे मैं विवाह कर लूंगा, जो लायक नहीं है उनका व्यापार कर दूंगा। ये कार्य छोटा नहीं था उस समय। एक ऐसे राक्षस की कैद में मातृ शक्ति, ये मां भवानी, ये तमाम राजकुमारियां कैद थीं। भगवान ने उस भौमासुर को मारकर उनको कैद से छुड़ाया और कह दिया, जाओ तुम सब अपने अपने घर चली जाओ, अब तुम आजाद हो। तो हाथ जोड़कर सब राजकुमारियों ने कहा, हे कृष्ण, किस घर की बात करते हो आप? हम भौमासुर की कैद से निकलकर आई हैं, आप कौन से घर भेजना चाहते हो? माता पिता के दरवाजे तो उस समय हमारे लिए बंद हो गए थे जिस समय हमें ये भौमासुर उठाकर अपनी कैद में लेकर आया था, और हमारा हाथ भी कोई स्वीकार नहीं करेगा, कोई विवाह भी हमसे करेगा नहीं, क्योंकि हम भौमासुर के यहाँ रहकर आई हैं। यहाँ तो माँ सीता की भी अग्नि परीक्षा ले ली जाती है, हम तो साधारण हैं। यहाँ तो जानकी को भी अग्नि परीक्षा देनी पड़ती है अपनी पवित्रता की। यहाँ तो एक रात बेटी अगर मंदिर में भी रह के आ जाए तो समाज पूछता है कहाँ गई थी। ये जब समाज कहेगा किसकी बेटी हो, किसकी पत्नी हो, जब परिचय पूछेगा तो हम क्या परिचय देंगी, क्योंकि माता पिता का द्वार बंद है, माता पिता के यहाँ हमारे लिए कोई जगह नहीं है, और पति हमारा कोई बनने को तैयार नहीं होगा, थाम कोई हाथ हमारा थामेगा नहीं। अब हमारे पास केवल एक ही रास्ता है कि हम सब आत्महत्या कर लें, हम सब मर जाएं, हम सब अपने शरीर को समाप्त कर डालें। भगवान कृष्ण ने जो धर्म की रक्षा के लिए आए हैं, जब जब धर्म की रक्षा की आवश्यकता पड़ती है, कृष्ण अवतरित ही इसलिए होते हैं। अगर सोलह हजार स्त्रियां आत्महत्या कर लेती हैं भगवान कृष्ण के रहते रहते, तो ये बहुत बड़ा कलंक होगा। और अगर ये सोलह हजार किसी गलत स्थान पर चली गई तो भी समाज में एक भयंकर बिगाड़ पैदा हो जाएगा। आप उसको समझ कर देखो, घर की देवियां जब घर की मर्यादित स्थिति में रहती हैं तो शोभा पाती हैं, एक मर्यादा में रहती हैं तो शो... इनके लिए मर्यादा का मतलब ये नहीं है कि इनको स्वतंत्रता नहीं है।
जो आज की माताएं कहती हैं कि स्वतंत्रता हमें चाहिए, हमें स्वतंत्रता चाहिए, वो ऐ स्वतंत्रता का इस तरह से फायदा उठाती हैं कि अपने तन के कपड़े भी उन्होंने उतार कर रख दिए। इसको स्वतंत्रता कहते हैं क्या आप? अपनी लाज भी उतार कर रख देना, यह स्वतंत्रता चाहिए आपने? एक मर्यादा बनी हुई है, उस मर्यादा में रहे। मर्यादा सबके लिए, केवल स्त्रियों के लिए नहीं, हर एक जीव के लिए, हर एक प्राणी के लिए मर्यादा है। और वो अपनी मर्यादा में जब तक रहता है, जब तक संतुलन में रहे, तब तक वो अपनी पदवी को प्रतिष्ठित करता है। सबके लिए मर्यादा, आपके लिए मर्यादा है, मेरे लिए भी मर्यादा है, सबके लिए मर्यादा है माताओं। और उस मर्यादा को जब लांघ जाती हो तो रावण जैसे दुष्ट तुम पर हावी हो जाते हैं। क्या किया रावण, कैसे लेकर गया? मर्यादा के भीतर कहां जानकी का कुछ बिगड़ने वाला था। जैसे मर्यादा से बाहर, जैसे रेखा से बाहर, जैसे लाइन से बाहर, जैसे सीमा से बाहर, तो बिगड़ना ही बिगड़ना है। फिर अस्तित्व का खतरा बहुत बढ़ जाता है। इसलिए आपकी स्वतंत्रता और शोभा कपड़े छोटे करने में नहीं है, ये स्वतंत्रता नहीं है। इसलिए अपनी बेटियों को शुरू से संस्कार दो। खासकर मैं बेटियों की बात कर रही हूँ, माताओं से। उन माताओं का कर्तव्य है अपनी बेटियों को बेशक श्रृंगार करना सिखाओ, पर इनको फैशन करना मत सिखाओ। श्रृंगार क्या है? श्रृंगार शरीर को शोभा देता है। स्वच्छ रहना सिखाओ, बाल कंघी हुए होने चाहिए, बाल की चोटी बनी होनी चाहिए, बाल धुले साफ सुथरे होने चाहिए, बंधे होने चाहिए, पर बाल चार जगह से कटे नहीं होने चाहिए। इतनी फैशन क्या दिखाना चाहते हैं हम? क्या दिखाना चाहते हैं हम? श्रृंगार करना सिखाओ, फैशन करना मत सिखाओ, क्योंकि श्रृंगार आपको सुंदर बनाता है और फैशन समाज में अश्लीलता लेकर आती है।
मुझे यह अच्छा लगा। मुझे एक भी बेटी ऐसी नहीं दिखी जिसका पहनावा कोई भड़काऊ पहनावा हो, इसलिए मुझे अच्छा लगा, मुझे बहुत अच्छा लगा यहाँ आकर। हम कितने भी बड़े बन जाएं तो क्या हुआ। और आज की तो स्थिति ऐसी हो गई कि जिसके जितने छोटे कपड़े वो उतना ही बड़ा। आज की स्थिति विडंबना देखिए। पहले माताओं बंधुओं खेती बहुत ज्यादा नहीं होती थी। आपके यहाँ तो फिर भी खेती की समस्या है क्योंकि पानी की समस्या है, पर हम जब कृषि की एक तुलना करेंगे तो पहले की अपेक्षा कृषि अब बहुत बड़ी है क्योंकि साधन बड़े हैं। पहले बैलों से खेती थी, अब ट्रैक्टर आ गए, तमाम मशीनरी आ गई, तो खेती बड़ी, कृषि बड़ी। पहले उतना अन्न नहीं होता था, लेकिन आप जानते हो कि पहले अन्न कम था पर कोई भूखा नहीं सोता था, सब खाकर सोते थे। आज जितना अधिक अन्न बढ़ गया उतने ही भूखे फुटपाथों पे पड़े हैं। आप देख लो जाकर, गरीब बालक दोना चाटने के लिए मजबूर हो रहे हैं। क्या था, पहले बांट कर खाने की आदत थी। दो रोटी हैं तो क्या हुआ, चार लोग हैं तो आधी आधी खाएंगे और दो गिलास पानी पीकर अपनी आत्मा को तसल्ली दे लेंगे। पर अब अगर दो रोटी हैं मेरे पास तो दो रोटी उसकी भी मेरे पास आ जाए। जब ये वृत्ति आ गई तो भूखों की लाइन बढ़ गई। तुमने किसी और की रोटी छीनने का चिंतन बना लिया और पहले किसी को रोटी देने का चिंतन था। हम देखते हैं पहले मकान भी उतने बड़े नहीं होते थे। हमारे बुजुर्गों को पता होगा पहले घर इतने बड़े कहाँ होते थे, और वो भी कच्चे कच्चे मकान होते थे। कई बार तो एक एक कमरा होता था और उस एक कमरे में दस दस लोग आराम से रहते थे। ये जानते हैं, ये जो बड़े हैं ये जानते हैं, इन्होंने जो समय देखा है वो जानते हैं। एक ही कमरा है तो भी क्या हुआ, उसी में बहन भी है, बुआ भी है, पति पत्नी भी है, सब उसी में आनंद से, बच्चे भी हैं, सब रह रहे हैं। और अब तो अपने एक एक बच्चे के लिए अलग कमरा, इसके लिए अलग कमरा, और बच्चे के दरवाजे पर, मुझे अच्छा लगता है, बहुत बढ़िया बात है, सुविधाएं बढ़े, पर आपको जब छोटा आठ वर्ष का बालक कमरे में बंद है, भीतर कमरे में, और आपको कुंडी खटखटानी पड़ती है, बेटा भीतर आ जाऊं क्या, तो फिर शर्म से सर झुकता है।
वो एक स्थिति थी कि बहन भी है, बुआ भी है, पति पत्नी भी है, बच्चे भी हैं, आनंद से नीचे गद्दे डाल के लेटे हुए, गद्दे नहीं है तो बिछोना डाल लिया, कुछ नहीं है तो इस मातृभूमि की मिट्टी का ही बिछोना समझ के आनंद से सब रह रहे हैं। लेकिन अब एक आठ वर्ष का बालक भी अलग कमरे में माता पिता को परमिशन दे, देता है कि आप अंदर आ सकते हो। क्या छुपा रहा है वो आपसे? आप सोच सकते हो पीढ़ी कहां जा रही है हमारी। उस कमरे में पति पत्नी भी हैं, बच्चे भी हैं, बहन बेटियां भी हैं, तो भी कुछ छुपाना नहीं है। और ये आठ वर्ष का बालक जिसके साथ आसपास कोई नहीं है, फिर भी कुछ छुपा रहा है। इसके माने पीढ़ी आपकी सही दिशा में नहीं जा रही है। पहले छोटे छोटे घर होते थे, फिर भी सब घर में रहते थे। और आपके यहाँ तो अभी भी मैं जब गांव की तरफ निकलती हूँ तो कई जगह वो छोटे छोटे मकान अब भी दिखाई दे जाते। छोटे छोटे घर होते थे, आज वो घर बड़े बड़े हो गए। पर पहले छोटे घर में भी सब प्रेम से एक साथ रहते थे और घरों में रहते थे। आज एक एक व्यक्ति के पास दस दस मकान हो गए, पर आज उन्हीं लोगों के पास अपने माता पिता को रखने के लिए स्थान नहीं है। एक एक के पास दस दस मकान हो गए, फिर भी फुटपाथों पर तमाम लोग बिना घर के पड़े हुए हैं। आज वृद्धि की हमने, मैं आपको उस स्थिति में ले जाना चाह रही हूँ माताओं। और एक समय था जब कपड़ा बहुत कम बनता था, कात कात कर सूत कपड़ा बनाया जाता था, सूत काता जाता था, या कपड़े की कमी भी पड़ जाती थी। कई बार कपड़ा उतनी मात्रा में नहीं होता था, पर फिर भी हर व्यक्ति कपड़े पहनकर रहता था। और आज एक एक फैक्ट्री में इतना कपड़ा बन रहा है कि एक फैक्ट्री का मालिक पूरे भारत की बेटियों को कपड़े पहना सकता है, पर वो अपनी बेटियों को पूरे कपड़े नहीं पहना पा रहा है। वो अपनी बेटी को पूरे कपड़े नहीं पहना पा रहा है। ये अंतर कपड़े में नहीं आया, अंतर तुम्हारी खोपड़ी में आ गया, बुद्धि में आ गया, सोच में आ गया। हम नंगे होने में अपना सम्मान समझने लगे, बड़प्पन समझने लगे, हम छीनने में अपना बल समझने लगे। हमारी सोच में अंतर आया है। इसलिए यहां तो परीक्षाएं पल पल पर दी जाती हैं। ये कृष्ण के आगे हाथ जोड़कर कहती हैं ये राजकुमारियां, हे प्रभु हमारी परीक्षा लेगा समाज, हमसे पूछेगा कौन है तुम्हारा पति, नाम बताइए। अभी आप यहाँ जिस भी माता को बुलाते हो सम्मान के लिए, उसके पति का नाम लेते हो।
जिस बेटी को बुलाते हो उसके पिता का नाम लेकर बुलाते हो। एक पहचान तो चाहिए कि नहीं चाहिए इस दुनिया में जीने के लिए? हमें वो पहचान कौन देगा? हे प्रभु, हे केशव, हे द्वारिकाधीश, वो पहचान कौन देगा? भगवान कृष्ण ने कहा वो पहचान मैं तुम्हारा तुम्हें दूंगा, मैं तुम्हारा पति हूं, मैं हूं ना तुम्हारा स्वामी। और पति के माने स्पष्ट रूप से समझ लो थोड़ा कि पति का अर्थ क्या होता है। पति के माने होता है स्वामी, रक्षक, जो रक्षा कर पाए। जैसे साधारण सी भाषा में आप समझ लो, केवल मांग में सिंदूर भरना और गले में मंगलसूत्र डाल देना ही पति का काम नहीं होता, या अग्नि के साथ चक्कर लगा लेने मात्र से पति नहीं हो जाता। जो उसके अस्तित्व की रक्षा कर पाए, जो उसके मान सम्मान की रक्षा कर पाए, जिसके भरोसे वो सात फेरे लेकर सब छोड़कर आ गई है, रक्षक को पति कहा। और जैसे राष्ट्र का भी एक रक्षक होता है जिसको हम राष्ट्रपति बोलते हैं, बोलते हैं ना, राष्ट्र का भी एक पति है। तो क्या उस राष्ट्रपति ने राष्ट्र के साथ चक्कर लगाए थे, या मांग में कोई सिंदूर भरा हो, या मंगलसूत्र कहीं लटकाया हो कि मैं राष्ट्रपति हूं इसका? माने रक्षक है वही तो पति है, वही तो स्वामी है जो रक्षा कर पाए। मैं हूं ना तुम्हारा पति, मैं तुम्हारी रक्षा करूंगा, तुम चिंता मत करो, मैं तुम्हारा मालिक हूं, तुम सब जाकर द्वारिका में निवास करो, मेरी द्वारिका तुम्हारे लिए खुली हुई है। और जब भी कोई तुमसे तुम्हारा परिचय पूछे तो कह देना निर्भीक और निडर होके, हम भगवान कृष्ण की पत्नियां हैं। ये सम्मान भगवान कृष्ण ने दिया। तुम इन नजरों से कितने लोगों को, कितनी माताओं को गलत देखते हो, ये तो तुमको पता हो। आप सोच के देखिए हमारी नजर किस तरह देखती है ये तो हम जानते हैं, लेकिन कृष्ण की दृष्टि किसी को गलत देखने की नहीं, कृष्ण की दृष्टि गलत को समाप्त करके सही की स्थापना करने की है। यहाँ विवाहों का भाव गलत नहीं है, विकार नहीं है, वासना नहीं है। यहाँ विवाह का मतलब है कि किसी को सम्मान देना, किसी को नाम देना, धर्म की रक्षा करना। इसीलिए भगवान कृष्ण ने यह कार्य किया और तमाम कार्य भगवान कृष्ण ने बड़े बड़े यज्ञों को भी सफल करवाया।